बार्डवेर पुलिस ने एक युवक से मारपीट करने और अशलील वीडियो बनाकर वाइरल करने की धमकी देने के आरोप में एक युवती सहेट चार आरोपियों को गिरफतार किया है अतरिक पुलिस अदिक्षक जसाराम बॉस ने बताया कि धनायू गाउं निवासी एक युवक ने शिकायद दर्ज कराई जिसमें युवक ने बताया कि एक युवती से सोशल मेडिया पर दोस्ती के बाद युवती और उसके साथियों ने वीडियो वाइरल करने की धमकी दी और 21 लाख रुपे मांगे इस समंद में पुलिस ने कारवाई करते हुए आरोपियों को गिरफतार किया है और थेस तरिको परिवादी मुकेश कुमान ने एक रिपोर्ट फुलिस थाना धनाव में पेस की गई थी जिसमें फुलिस थानादीगारी सदर व्यूस्टी चीम एवहम थानादीगारी धनाव दारा कारवाई को अंजम बिया गया था प्रिडीत को थो यहां बारे बेरे में बंदक बनाए गया था और फिर किसी जबे शुंसान जबे पेसे लेकर इनको बुलाए गया था जहां पर हमारी पुलिस टीम ने जरह डालकर इनको बंदक को सुनगा लिया बागी मुल्गी महां से फरार होते हैं